हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 में window firewall error code 0x6d9 कैसे फिक्स करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आप आपको क्या करना है, सर्च पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है सर्विसेज। सर्विसेज टाइप करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से सर्विसेज ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सबसे नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है विंडो डिफेंडर फायरवॉल। यहाँ पे सबसे नीचे आइएगा। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा विंडो डिफेंडर फायरवॉल। यहाँ पे आप सर्च कर लीजिएगा। यहाँ पे आपको दिख जाएगा, आप देख रहे हैं मेरे केस में यहाँ पे है, ऐसे ही आपके केस में भी नीचे में आपको दिख जाएगा। तो आपको इसको सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक कर देना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे चेक कर लीजिएगा आपके केस में ये सर्विस रनिंग है या नहीं। यदि आपके केस में रनिंग नहीं होगा, यदि यहाँ पे ऑटोमेटिक सेलेक्टेड नहीं होगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके यानी स्टार्टर टाइप के आगे यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन दिखेगा, इसमें आपको ऑटोमेटिक सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्विस स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद ये सर्विस रन होना शुरू हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। यानी यहाँ से आपको ये चेक कर लेना है आपके केस में ये सर्विस स्टॉप तो नहीं है। स्टॉप होगा तो आपको इसको स्टार्ट कर लेना है। इसके बाद इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टार्ट पे राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आप लेफ्ट साइड में देखिएगा तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे राइट साइड में फर्स्ट ऑप्शन ही दिख जाएगा विंडो सिक्योरिटी, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा ओपन विंडो सिक्योरिटी, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। या तो आप इस तरह से विंडो ओपन कर लीजिएगा, या नहीं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके आपको यहाँ पे भी दिख जाएगा, इसके ऊपर आप डबल क्लिक करेंगे तो भी इस तरह से डायरेक्ट विंडो ओपन हो जाएगा। या नहीं तो आप डायरेक्ट यहाँ पे सर्च पे जाके इसको सर्च करके भी ओपन कर सकते हैं। ओपन होने के बाद यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड में दिख जाएगा फायरवॉल नेटवर्क प्रोटेक्शन, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आप सबसे नीचे देखेगा, यहाँ पे आपको नीचे दिख जाएगा रिस्टोर फायरवॉल टू डिफॉल्ट, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे रिस्टोर डिफॉल्ट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। लेकिन क्लिक करने से पहले आप एक चीज ध्यान रखिएगा, आपने जो भी कस्टमाइज फायरवॉल का रूल लगाया होगा वो सब डिलीट हो जाएगा, इसीलिए पहले आप उसका बैकअप लेके रखना चाहते हैं तो सबसे पहले उसका बैकअप लेके रख लीजिए। उसके बाद यहाँ पे आप रिस्टोर डिफॉल्ट पे क्लिक कीजिएगा। रिस्टोर डिफॉल्ट करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो आ जाएगा, सेम चीज जो मैंने बताया हुआ यहाँ पे लिखा हुआ है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं ये रिस्टोर हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद अब आप चेक कर सकते हैं आपका जो भी विंडो फायरवॉल का रिलेटेड प्रॉब्लम होगा वो सारा प्रॉब्लम फिक्स हो गया होगा।
और प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.